नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 9 अक्टूबर 2021 और देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस के इंपॉर्टेंट न्यूज़, एक्सप्लेन पेज से important articles, world page, economy page, sports page पे अगर कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ होगी तो उन सबको भी हम इस वीडियो में कवर करेंगे। सबसे पहली जो न्यूज़ रहेगी वो आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी की अभी मीटिंग हुई है, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की, उस मीटिंग का आउटकम क्या है वो जानेंगे। दूसरा हम देखेंगे नमस्ते Tata, Air India को एक्वायर करने की जो फाइनल बिड है वो कंप्लीट हो चुकी है और Tata सन्स टेक ओवर कर रहा है Air India को। इसके अलावा लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल से रिलेटेड अभी थर्टीन्थ राउंड ऑफ टॉक्स होने वाली थी, जो ईस्टर्न लद्दाख में कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है पिछले साल से। तो अभी एक तो बातचीत की बात हो रही है, तो दूसरी तरफ अरुणाचल प्रदेश की तरफ जो तवांग एरिया है वहाँ पर भी क्लैश देखने को मिला है इंडिया और चाइना की मिलिट्री के बीच में। ठीक है, इसके आगे अगर देखें एक न्यूज़ हम देखेंगे राजस्थान स्पेसिफिक, जिसमें राजस्थान टेक्निकल यूनिवर्सिटी ने अभी रैंकिंग डिक्लेयर किया राजस्थान के इंजीनियरिंग कॉलेज से कॉलेजेस से रिलेटेड। ये सबसे लास्ट में हम डिस्कस करेंगे। इसके अलावा एक्सप्लेन पेज पे दो आर्टिकल्स हैं। फर्स्ट आर्टिकल तो वही Air India को टेक ओवर करेगा Tata, जानेंगे इसको। और इसके अलावा दूसरा जो जो आर्टिकल रहेगा वो रहेगा Nobel peace prize. Basically Nobel peace prize दो इंडिविजुअल्स को दिया गया है जो कि जर्नलिस्ट हैं और इन्होंने अथॉरिटेरियन रिजीम के अंडर में रहते हुए भी फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को मेंटेन रखा, उसके लिए इनको ये Nobel पीस प्राइज़ दिया जा रहा है, जानेंगे इनके बारे में भी। इसके अलावा वर्ल्ड पेज पे जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ रहेगी वो ये कि ग्लोबली लगभग 130 कंट्रीज़ ने अपनी कंसेंट दे दी है कि हाँ हम एग्री हैं कि टैक्स हेवंस को कैसे भी अब ख़त्म किया जाए, क्योंकि होता क्या है कि जहाँ पर टैक्सेस लगने चाहिए वहाँ की बजाय कंपनियाँ अपने पैसा ले जा कर के और कम टैक्स वाले जो कंट्रीज़ है वहाँ पर अपने हेडक्वार्टर में बेनिफिट दिखा देती है, जिसकी वजह से मान लो इंडिया में तो पैसा कमा रही है एक कंपनी और वो टैक्स पे कर रही है दूसरे कोई टैक्स हेवन कंट्री में, फॉर एग्जांपल आयरलैंड में। ठीक है, तो ऐसे में नुकसान होता है बड़े कंट्रीज़ को और जो एक्चुअल में सही तरीके से काम करने वाले कंट्रीज़ हैं उनको बहुत नुकसान होता है। तो उसको ख़त्म करने के लिए आप देख सकते हो US treasury secretary Janet Yellen ने ये मुहिम चलाई थी और उसमें 130 कंट्रीज़ ने देखो अपनी तरफ से अप्रूवल या कह सकते हो कि हाँ वो अपनी तरफ से सपोर्ट देने के लिए रेडी हैं। इसके अलावा अगर देखा जाए आगे इकोनॉमी पेज पे वही Tata Air India वाला मुद्दा हावी है पूरा का पूरा, पर हम जो यहाँ पर देखेंगे एक तो रहेगी आरबीआई की तरफ से अभी जो अकोमोडेटिव स्टांस लिया हुआ है ना, जिससे कि लोगों के हाथों में पैसा ज़्यादा से ज़्यादा पहुँचे, मार्केट में लिक्विडिटी मेंटेन रहे, तो उससे क्या होगा, इकोनॉमी रिकवर हो सके। पर इकोनॉमी जैसे कि रिकवरी मोड में है तो ऐसे में जो सिक्योरिटी एक्विजिशन प्रोग्राम है या ऑपरेशन ट्विस्ट है उनके बारे में यहाँ पर प्रोविज़न बताए हुए हैं, जानेंगे।
दूसरा, आईएमपीएस में जो आप पैसा ट्रांसफ़र करते हो इमीडिएट पेमेंट सर्विसेज के तहत, अभी तक क्या थी, 2 लाख तक की लिमिट थी, अब उसको बढ़ा करके 5 लाख कर दिया गया है, एक ये। इसके अलावा जो हमारे चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र हैं उनका 3 साल का टेन्योर कंप्लीट हो गया, तो अब नए चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र अपॉइंट होंगे। और जो आउटगोइंग चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र हैं उनका नाम है कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यन। ठीक है, तो ये कुछ न्यूज़ है, इनके बारे में शॉर्ट थी वो तो हमने देख ही ली है, अब जो बची हुई है अब उनको डिटेल में देखते हैं। सबसे पहले तो न्यूज़ देख लेते हैं Tata वाली, और इसी चीज़ को फिर एक्सप्लेन page से हम डिस्कशन कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, तो फर्स्ट न्यूज़ है that is नमस्ते Tata. नमस्ते Tata क्यों हुआ? क्योंकि Air India ने Air India को अब टेक ओवर करने की जो फाइनल बिडिंग है वो हो चुकी है कंप्लीट, और अब Tata सन्स जो है वो Air India पे अपनी पकड़ फिर से बना लेगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, 100% स्टेक्स रहेंगे Tata के पास में। ऐसा नहीं कि गवर्नमेंट अपने स्टेक्स को कुछ रखेगी, सारे स्टेक्स को टेक ओवर कर रही है Tata. ठीक है, और इसमें आप देख सकते हो अभी जो मुश्किलें चल रही थी वो Air India के सामने ये कि कर्जा बहुत हो गया था, और इसके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट लगातार कोशिशें कर रही थी कि प्राइवेटाइजेशन को प्रमोट किया जाए। Basically Tata Sons Mumbai based conglomeration है, मतलब ग्रुप है, जिसने लगभग 18,000 करोड़ रुपए की बिड को, मतलब जो बोली लग रही थी उसको जीता है, जिसमें से 2,700 करोड़ रुपए तो कैश के तौर पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को देगा Tata ऐसे की ऐसे। दूसरा 15,300 करोड़ रुपए जो है वो रहेंगे, एक तरीके से आप कह सकते हो कि एब्जॉर्प्शन रहेगा, रिमेनिंग पार्ट जो है वो धीरे धीरे आगे टाइम पे पे किया जाएगा। और बचे हुए जो टोटल वैल्यूएशन थी इसकी Tata सन्स में, ठीक है, उसमें 60,000 करोड़ का जो है उसको, उस रुपए को मैनेज किया जाएगा जो ऑलरेडी Air India पे कर्जा है। मतलब 2,700 करोड़ रुपए तो देखो एज it is ऐसे कि ऐसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को दे दिए जाएंगे कैश में, ठीक है। दूसरे बच्चे 15,300 करोड़ है वो टाइम के साथ साथ में डिलीवर किए जाएंगे धीरे धीरे। और तीसरा प्रोविज़न कि 60,000 करोड़ रुपए का जो कर्जा है Air India के ऊपर, उस कर्जे को भी तो ले रही है ना, अब जो कंपनी आ रही है तो कंपनी का कर्जा भी Tata पर आ गया, तो वो उस तरीके से मैनेज किया जाएगा। वैसे 1953 के अंदर Tata ग्रुप के अंडर में चलने वाली जो एयरलाइन थी Tata एयरलाइंस, ठीक है, उसको टेक ओवर कर लिया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने। देखो 1932 में Tata एयरलाइन के नाम से ये प्राइवेट एयर के एयर करियर के नाम से एयर करियर शुरू हुआ था, ये कंपनी स्टार्ट हुई थी, फिर उसको टेक ओवर कर लिया गया था, ठीक है ना। ये Tata सन्स की यूनिट हुआ करती थी। इसके अलावा उस टाइम पे Tata की थी, Tata सन्स तो आप बोल सकते हैं। इसके अलावा जो हमारे आप देख सकते हो कि प्राइवेटाइजेशन की तरफ जो मूव है गवर्नमेंट का, उसको एक बहुत बड़ी सक्सेस मिली है, ठीक है। फाइनेंस सेक्रेटरी सोमनाथन का स्टेटमेंट ये है कि Air India की बिडिंग को कोशिशें तो बहुत मतलब कोशिशें तो बहुत की जा रही थी गवर्नमेंट के द्वारा कि कैसे भी करके गवर्नमेंट अपने स्टेक्स को रिड्यूस कर ले, पर टाइम बहुत ज़्यादा लग रहा था, बहुत ही ज़्यादा डिले हो रहा था। इसके पीछे वजह बताई जा रही है ब्यूरोक्रेटिक हर्डल। सबसे ज़्यादा जो हर्डल थी ना, that is bureaucratic hurdle. यहाँ पे इनका खुद का स्टेटमेंट है, यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है। और ये जो डिसइन्वेस्टमेंट का काम है ना, ये कौन करता है? Department of investment and public asset management, ठीक है। दीपम के द्वारा ये काम किया जाता है डिसइन्वेस्टमेंट का, फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंडर में आता है ये, ठीक है ना। आगे चलते हैं, अब इसी चीज़ को कंटिन्यू करेंगे एक्सप्लेन पेज पे। अब एक्सप्लेन पेज पे जो टाइटल है आर्टिकल का, that is what the deal means for government and Tata. देखो, फ्राइडे को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अनाउंस कर दिया कि Air India को अब टेक ओवर करेगा Tata ग्रुप, ठीक है। साथ में Air India के साथ साथ में Air India के दो और एसेट वाली कंपनीज हैं जिनका नाम है, एक तो Air India एक्सप्रेस लिमिटेड, एक है Air India S A T S airport services private limited. ये तीनों का टेक ओवर Tata कर रहा है, ठीक है। ये हमने देख लिया, 1932 में Tata ग्रुप के द्वारा स्टैब्लिश किया गया था Air India को, और फिर इसको 1947 में जो Air India थी उस जैसे हम इंडिपेंडेंट हुए तो 49% स्टेक्स को एक तरीके से ख़रीद लिया गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। फिर 1953 आते आते 100% स्टेक्स टेक ओवर कर लिए थे, रिमेनिंग जो बचा हुआ हिस्सा था उसको भी खरीद लिया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने। ऐसे Air India का फिर हो गया था नेशनलाइजेशन 1953 में। अब देखो 1991 से जब से हमने एलपीजी पॉलिसी अडॉप्ट की है तब से हमारे यहाँ पर प्राइवेट एयरलाइंस का रोल भी बहुत बढ़ गया। अब एक तरफ तो प्राइवेट प्लेयर्स का पार्टिसिपेशन बढ़ रहा है और दूसरी तरफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अपनी तरफ से Air India को कंटिन्यू कर रही थी। अब प्राइवेट प्लेयर्स थे वो तो कंपटीशन लेकर के आए और कंपटीशन में उन्होंने सस्ती सर्विसेज दे दी और सस्ती सर्विसेज और बढ़िया क्वालिटी की सर्विसेज दे दी, तो इसकी वजह से Air India के ऊपर लगातार कर्जा बढ़ता चला गया। फिर उसके बाद में एक आइडियोलॉजिकल कॉन्फ्लिक्ट भी तो देखने को मिल रहा है ना, एक तरफ तो आप लिबरलाइजेशन को प्रमोट कर रहे हो कि प्राइवेट प्लेयर्स आकर के यहाँ पे पार्टिसिपेशन ले सकते हैं, और दूसरी तरफ गवर्नमेंट अपनी एंटिटी को है वो कंटिन्यू कर रही है। तो एक तरफ तो आप अपनी खुद की सरकारी एक कह सकते हैं ना कि कंपनी को कंटिन्यू करना चाह रहे हो, तो ये कॉन्फ्लिक्ट आ गया। तो ऐसे में 2007 तक आते आते कोशिशें की जा रही थी कि कैसे भी करके जो ऑलरेडी जो दो डोमेस्टिक कैरियर चल रहे थे, एक तो देखो इंडियन एयरलाइंस थी और एक Air India, इन दोनों को मर्ज किया गया और Air India ही बना दिया। उसके बाद से अब तक लगातार Air India कर्जे के अंदर दबती चली जा रही है, ठीक है ना। और गवर्नमेंट ने पैसा भी बहुत खर्च किया पर उसके बावजूद भी कोई आउटकम नहीं निकला। और करंट Air India का अगर डेट देखा जाए ना तो लगभग इकसठ हज़ार पाँच सौ बासठ करोड़ रुपए है, अपने आप में बहुत बड़ा अमाउंट है, ठीक है।
आगे इसके आगे देखें कि पहले क्या कोशिशें की गई थी। देखो फर्स्ट एनडीए गवर्नमेंट आई थी अटल बिहारी वाजपेयी जी की लीडरशिप में, तो उन्होंने अपनी तरफ से कोशिश की थी कि हम 40% स्टेक्स तक सेल आउट करना चाहते हैं Air India से। पर वही बात है, गवर्नमेंट वहाँ पर बेचना तो चाह रही थी पर अपने खुद के स्टेक्स को ख़त्म नहीं कर रही थी, तो इस वजह से वो फिर प्रोविज़न था वो फेल हो गया। फिर 2018 में नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट ने फिर से ट्रायल किया और उन्होंने फिर कहा कि हम 76% तक जो स्टेक्स हैं, शेयर्स हैं, वो बेच देंगे। पर उस टाइम पे भी गवर्नमेंट अपने हाथ में 24% शेयर्स रखना चाह रही थी, इसलिए प्राइवेट प्लेयर्स ने कोई रिस्पांस प्रॉपर दिया नहीं। और लेटेस्ट प्रोविज़न था इसमें गवर्नमेंट ने ये कह दिया कि भाई हम 1% भी शेयर नहीं रखना चाहते, 100% बेचना चाहते हैं। तब जाकर के ये बिडिंग फाइनल हुई है और इसमें जो ए Tata ग्रुप है उसने फिर टेक ओवर करने का मानस बना ही लिया और इसको अप्रूवल मिल गया है। अब देखो ये मैनेज कैसे हुआ, ये मैं बता ही चुका हूँ आपको कि पहले तो गवर्नमेंट अपने हाथ में प्रोटेक्ट कुछ स्टेक्स रखना चाहती थी, पर अब क्या 100% ही सेल आउट कर दिया ना, इस वजह से प्राइवेट प्लेयर्स को खरीदने में जोर नहीं आया। दूसरा, Air India के ऊपर लगातार देखो कर्जा बढ़ता चला जा रहा है, तो ऐसे में गवर्नमेंट ये सोच रही थी कि कैसे भी करके कर्जे को तो एक बार रोका जाए और एयरलाइन है, एयरलाइन Air India को उसको कैसे भी करके बेचा जाए। तो ये दोनों फैक्टर्स है ना, ये थोड़ा सा काम कर गए, क्योंकि कर्जा लगातार बढ़ रहा था, पेंडेमिक की वजह से और ज़्यादा परेशानियां हो गई। ठीक है, इसके अलावा आप देख सकते हो Air India में डिसइन्वेस्टमेंट को लेकर के गवर्नमेंट का क्या बिहेवियर रहा वो सारा देख ही लिया हमने। कर्जा जो है वो आपको पता ही है इकसठ हज़ार पाँच सौ बासठ करोड़ रुपए का है। अब इसमें से आप देख सकते हो 15,300 करोड़ रुपए तो Tata as it is take care करेगा, 15,300 करोड़। 2,700 करोड़ रुपए का हमने देख लिया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को कैश के तौर पे एज it is दिया जाएगा। बची हुई तैंतालीस हज़ार पाँच सौ बासठ करोड़ रुपए का जो कर्जा है वो फिर बाद में Tata अपने हिसाब से मैनेज करके फिर चुकाएगा। तो ओवरऑल ये डील हुई है जिसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को फ़ायदा होगा कितना, 18,000 करोड़ रुपए का फ़ायदा। तो क्या कह सकते हैं, पैसा निकलेगा, बाकी तो ऐसे कैसे ट्रांसफ़र हो जाएगी ये कंपनी। ठीक है, बाकी जो कर्जा है उसको भी तो मैनेज करना पड़ेगा। ये सारे मुद्दे यहाँ पे बताए जा रहे हैं। इसके अलावा अगर आगे देखें, बाकी तो देखो हिस्ट्री बताई जा रही है कि किस तरीके से ये Air India को टेक ओवर करने का एक माहौल बना था, उसके पीछे व-, मतलब कि वर्ल्ड इंडिया और चाइना उस टाइम पे लगभग एक ही ज-, एक ही स्टेटस पे थे, एक ही स्टेज पे थे। चाइना में ऐसा कोई एयरक्राफ्ट नहीं था जो कि हांगकांग से सीधा टेक ऑफ कर सके और इंडिया तक उसको उड़ा के लेके आ सके। केवल Air India के प्लेन्स ही थे, वो ही इतने कैपेबल एनफ थे। वो सारी चीज़ें थी और अपनी प्राइड और इम्प्रेस करने के चक्कर में नेहरू जी का वो सारा मुद्दा बताया जा रहा है, वो इतना काम का नहीं है। जो मेन चीज़ थी वो हमने देख ही लिया। ठीक है, आगे चलते हैं हम।
अगला जो आर्टिकल है वो है Nobel पीस प्राइज़ जो है वो इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट को दिया जा रहा है, दिया गया है, और इस वजह से क्योंकि उन्होंने फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को मेंटेन रखा। ठीक है, नाम देख सकते हो आप, एक तो है मोरिसा रेशा जो कि फिलीपींस से बिलोंग करते हैं, और एक है दिमित्री मुरातोव, ये रशियन जर्नलिस्ट हैं। ठीक है, अब देखते हैं थोड़ी डिटेल क्यों दिया गया इनको, क्योंकि दोनों कंट्रीज़ की अगर बात करो ना, फिलीपींस में भी जो वहाँ के प्रेसिडेंट थे रोड्रिगो दुता दुतार्ते, उन्होंने भी अपनी तरफ से बहुत ज़्यादा एक तरीके से कहते हैं ना डिक्टेटरशिप टाइप का रूल किया। उस टाइम पर भी इन्होंने फ्रीली उनको क्रिटिसाइज़ करने में एक मौका तक नहीं छोड़ा। इन्होंने जो प्रेस की जो फ्रीडम है उसका फुल यूटिलाइज़ किया और ये एहसास कंटिन्यू बनाए रखा कि फ्रीडम ऑफ प्रेस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसकी शुरुआत फ्रेंच रेवोल्यूशन से हो गई थी। ठीक है, दूसरी तरफ आप देखोगे जो रशियन दिमित्री मुरातोव, इन्होंने रशियन प्रेसिडेंट जो कि व्लादिमीर पुतिन है उनके टाइम पे अभी आप देख सकते हो कितना ज़्यादा प्रेसिडेंट पावरफुल हो चुके हैं, उसके बावजूद उन्होंने अपनी फ्रीडम को मेंटेन रखा। इसी चीज़ के चलते इनको अभी Nobel प्राइज़ ऑफ पीस दिया गया है। और जो रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स आरएसएफ जिसकी फुल शॉर्ट फॉर्म है, उन एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, उनके द्वारा कहा कि ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ट्रिब्यूट है जर्नलिज्म को कि वाकई में इन्होंने कितना शानदार काम किया है। अब देखा जाए ना तो जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो मारिया रेसा जो कि फिलीपींस से बिलोंग करते हैं, राइट, तो इन्होंने इंडिपेंडेंटली अपनी एक मीडिया हाउस चला रखी थी। ठीक है, तो इसके लिए मीडिया प्लेटफॉर्म इन्होंने क्रिएट कर रखा था जो कि अपनी तरफ से पूरी बातों को हाईलाइट करते थे कि सरकार की क्या एक्टिविटीज़ हो रही है। जबकि फिलीपींस में फ्रीडम ऑफ प्रेस की बात की जाए ना, जो आरएसएफ आप कह सकते हो रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा एक रैंकिंग डिक्लेयर की जाती है, that is world press world press freedom index. ये लिख सकते हो आप, क्वेश्चन पूछा जा सकता है। एक बार क्वेश्चन आया भी था, डॉक्टर्स विदाउट बॉर्डर समथिंग था या फिर रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स, कि ये क्या है, एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, एक तो ये ध्यान रखें। और रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा एक इंडेक्स डिक्लेयर किया जाता है, that is world press freedom index. उसमें फिलीपींस की रैंक आप देखोगे तो 180 कंट्रीज़ में 138वीं है, बहुत ही पुअर परफॉर्म। और इंडिया का तो बहुत ही घटिया हाल है, 142वें रैंक पे आता है। मतलब हमारे यहाँ पर भी फ्रीडम ऑफ प्रेस जो है वो एक्सरसाइज नहीं की जाती है। इसके अलावा अगर आप देखोगे दूसरी तरफ दिमित्री मुरातोव की अगर बात करें तो उनकी तरफ से भी जो परफॉर्मेंस है रशिया की वो आपको पता है डिक्टेटरशिप के बेसिस पे चल रही है, और रशिया भी इस रैंकिंग में world freedom world press freedom में इतना अच्छा कुछ परफॉर्म नहीं कर रहा, वन फिफ्टीएथ रैंक पे है। फिर भी फ्रीडम ऑफ प्रेस को मेंटेन करना, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को मेंटेन करना इन्होंने अपनी तरफ से कंटिन्यू रखा। इसके लिए इनको इंटरनेशनल आप कह सकते हो कि Nobel अवार्ड फॉर पीस दिया गया। ठीक है, आगे चलते हैं।
नेक्स्ट जो न्यूज़ है देखो, आरबीआई की जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है उसकी मीटिंग हुई, बाई मंथली मीटिंग, हर दो महीने में मीटिंग होती है। तो उन्होंने आठवीं बार लगातार इंटर जो repo rate, reverse repo rate इनको चेंज नहीं किया, जो बनी हुई है उसको एज it is maintain किया। पर ये हिंट दे दिया है कि अब जो हमने अकोमोडेटिव स्टांस बनाया हुआ है, जो भी मार्केट में पैसा हम फे-, फेंक रहे हैं किसी भी तरीके से, बोला उसको हम रोक देंगे अब आने वाले टाइम पे, ठीक है। तो बेसिकली एक तो inflation targeting government of India के द्वारा आरबीआई को दी हुई है four plus minus two percent, उसको अब क्या कर दिया गया है इन्फ्लेशन टारगेटिंग के अंदर, ये रेंज तो दी हुई है ही, अब आरबीआई ने ये कहा है कि 2021-22 में हम इन्फ्लेशन को 5.3% के अं-, अंडर अंडर लाने की कोशिश करेंगे, इसको मेंटेन रखेंगे, क्योंकि आपको पता है कोविड नाइन्टीन की वजह से सप्लाई साइड में इशू आ गई, इस वजह से महंगाई बढ़ गई थी। और इसके अलावा मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने रेपो रेट, रेपो रेट का मतलब क्या होता है, वो रेट जिसके बेसिस पे बैंक्स हैं वो आरबीआई से उधार लेते हैं पैसा, जिस इंटरेस्ट रेट के ऊपर, that is repo rate. तो ये 4% मेंटेन रखी। रिवर्स रेपो रेट, बैंकों के पास में जो भी कॉमर्शियल बैंक्स हैं उनके पास में अगर कोई एक्सेस में लिक्विडिटी अवेलेबल है और उस लिक्विडिटी को वो आरबीआई के पास में पार्क करना चाहते हैं, आप आरबीआई में डिपॉजिट करा करके रखते हैं, तो उसके ऊपर जो इंटरेस्ट रेट मिलती है ना आरबीआई के द्वारा दी जाती है जो बैंकों को, that is reverse repo rate. ये हमेशा रेपो रेट से कम होगी और आप देख सकते हो ये 3.35% अभी चल रही है और इसी को कंटिन्यू रखा है। इसके अलावा एमएसएफ मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी, ये भी और बैंक रेट है उसको मेंटेन किया गया कितना, 4.25% पे। एमएसएफ की अगर बात करो तो यूँ मान लो कि ग-, बैंकों के पास में, किसी बैंक के पास में अगर पैसा खर्च हो गया और पैसे खर्च होने की, पैसा खर्च का मतलब उनके पास में लिक्विडिटी है ही नहीं, जो भी आरबीआई के द्वारा स्टैंडर्ड फिक्स किया हुआ उतना पैसा है ही नहीं उनके पास में, तो उस केस में उनको बैंकरप्ट होने से बचने के लिए अगर रातों रात पैसे की ज़रूरत है तो ये मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी के तहत रेपो रेट से थोड़ा ज़्यादा इंटरेस्ट रेट पे करके और बैंकों से आ, मतलब एक तरीके से आरबीआई से और बैंकों से उधार ले सकते हैं। तो ऐसे में बाई मंथली पॉलिसी रिव्यू हुआ है, इसके ऊपर ये फाइनलाइज हुआ है। तो अब आपका टास्क क्या है, repo rate, reverse repo rate, marginal standing facility, bank rate, इनके बारे में एक बार डिटेल अच्छे से पढ़ोगे, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी आपको पता है आरबीआई के गवर्नर कौन है, शक्तिकांत दास, तो इनकी लीडरशिप में ये अभी बातचीत हुई है। इसके अलावा इसके अलावा है मॉनेटरी पॉलिसी रिव्यू की, अभी हम इकोनॉमी पेज पे आ गए हैं सीधा। वहाँ पर देखो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, सॉरी आरबीआई के द्वारा ये कह दिया गया है कि अब से हम जो जी सैप करके एक स्कीम पे हम काम कर रहे थे जिसका नाम है गवर्नमेंट सिक्योरिटी एक्विजिशन प्रोग्राम। इसमें क्या है, आरबीआई ने जो गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज़ है, बॉन्ड्स हैं, उनको ख़रीदा और उनको पैसा दिया गवर्नमेंट को, जिससे कि वो पैसा खर्च कर सकें, इंफ्रास्ट्रक्चर को बूस्ट कर सकें, ठीक है, और लिक्विडिटी कंटिन्यू बनी रहे। तो इस जी सैप को डिसकंटिन्यू करने की डिसीजन ली है। अब आप ये जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी सिक्योरिटीज एक्विजिशन प्रोग्राम है ना, इसके बारे में आप ज़रूर पढ़ोगे। दूसरा जो आरबीआई के द्वारा एक प्रोग्राम और चलाया जा रहा था जिसका नाम है ऑपरेशन ट्विस्ट। इसके अंदर क्या था, ये एक ओपन मार्केट ऑपरेशन है। ओपन मार्केट ऑपरेशन का मतलब कि सीधा आरबीआई क्वांटिटेटिवली मार्केट में पैसे को कंट्रोल करेगा। कैसे? कि जो भी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ हैं लॉन्ग टर्म इशू पे, मतलब जिनकी मैच्योरिटी जो थी वो 2010 साल तक की थी, ठीक है, तो उनको लॉन्ग टर्म को तो देखो आरबीआई खरीदेगा और शॉर्ट टर्म मैच्योरिटी के जो बॉन्ड्स हैं उनको रिलीज करेगा। That means एक तरीके से ये एक्सचेंज हो गया कि जो बॉन्ड्स गवर्नमेंट के रिलीज़ किए हुए हैं उनकी मैच्योरिटी अगर 10 साल की है तो 10 साल की मैच्योरिटी होगी तो तब तक तो पैसा मतलब आरबीआई मतलब वही चीज़ है कि गवर्नमेंट के ऊपर लोड बढ़ता जाएगा, तो उसको कैसे रिड्यूस किया जाए कि बोलो लॉन्ग टर्म को तो आप खरीद लो, आरबीआई ने ले लिया और मार्केट में भेज दिया पैसा और उसके बाद में लॉन्च कर दिया शॉर्ट टर्म। अब शॉर्ट टर्म लॉन्च करने से फ़ायदा क्या होगा, एक कंज्यूमर जब जो भी आप कह सकते हो इन्वेस्टर है वो शॉर्ट टर्म बॉन्ड्स को खरीद करके और वो पैसा वापस से लगा देगा। इससे क्या होगा कि शॉर्ट टर्म में मैच्योरिटी के बाद में आरबीआई जो है एक तो पैसा क्विकली अवेलेबल हो जाएगा और दूसरा जो पैसा है वो टाइम पर रिटर्न करना भी हो जाएगा और एक बार जो पैसे की क्रंच है, शॉर्टेज है, उसको भी फुलफिल किया जा सकता है और गवर्नमेंट पे जो इंटरेस्ट रेट का लोड है वो भी रिड्यूस हो सकता है, तो हो जाएगा। तो इस केस में देखो ये दो चीज़ों के बारे में आपको डिटेल पढ़नी है, एक तो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज एक्सचेंज प्रोग्राम, एक ऑपरेशन ट्विस्ट। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हो सकता है ये क्वेश्चन सीधे सीधे भी बन जाए, स्ट्रेट फॉरवर्ड। ये आरबीआई के द्वारा चलाए गए दो प्रोग्राम्स हैं जिससे कि मार्केट में लिक्विडिटी को मेंटेन रखा जा सके। ठीक है, आईएमपीएस वाला जो मुद्दा था वो हमने देख ही लिया। अब चलते हैं आगे। फिर आ गए हम वर्ल्ड पेज पे। वर्ल्ड पेज पे जो न्यूज़ थी वो तो देख ही ली थी, बस एक बार थोड़ी नज़र डाल लेते हैं कि एक ग्लोबल डील फाइनल होने की तरफ है जिसमें टैक्स हेवंस को जो एक फेवर मिल जाता है ना, कि मान लो एक कंट्री एक्स वाई जेड, चाहे इंडिया ही हो, इंडिया से कोई कंपनी है अमेजॉन, फ्लिपकार्ट और ये फेसबुक, गूगल, यहाँ से पैसा कमाती हैं और यहाँ पर टैक्स लगता है मान लो पंद्रह परसेंट, तीस परसेंट, और वो ले जा करके वो पैसा वहाँ पर दिखा देती है आयरलैंड जैसे जो छोटे कंट्रीज़ हैं कि हमारा हेडक्वार्टर वहाँ पर है, और बोला हम आयरलैंड को टैक्स दे देंगे, टैक्स टैक्स जो आयरलैंड के साथ आप सेटल कर लेना। तो आयरलैंड में लगता है मान लो दो परसेंट टैक्स, तो इन्होंने टैक्स टैक्स चोरी किया कि नहीं? तो इसके पीछे वजह क्या है कि कोई भी एक कॉमन स्टैंडर्ड फिक्स नहीं है थ्रू आउट वर्ल्ड। तो ऐसे में एक ग्लोबल डील फाइनल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जिससे कि एक इंटरनेशनल कॉरपोरेट टैक्स या इंटरनेशनल टैक्स रूल्स फाइनलाइज हो जाएं। अब उसी के लिए फिर क्या किया गया है कि जो यूएसए की ट्रेजरी सेक्रेटरी हैं जेनेट येलन, इन्होंने अपनी तरफ से ये एक कह सकते हैं ना प्रपोजल दिया। उस प्रपोजल के ऊपर बातचीत हुई तो 130 कंट्रीज़ ने फेवर कर दिया कि वाकई में एक इंटरनेशनल टैक्स हमें फिक्स कर देना चाहिए पंद्रह परसेंट का। इससे क्या होगा कि जो कंपनी जिस भी देश से पैसा कमा रही है उसी देश के अंदर वो टैक्स दे देगी, और बाकी यहाँ डर नहीं रहेगा कि यहाँ पर तो पंद्रह परसेंट देना पड़ रहा है जिस देश में वो पैसा कमा रही है, और दूसरे कंट्री में जहाँ पर उस कंपनी का हेडक्वार्टर है, क्योंकि एम एन सीज ही हैं, मल्टीनेशनल कंपनीज है, और हेडक्वार्टर ऐसे देश में है जहाँ पर दो परसेंट टैक्स देना पड़ता है, तो वो क्यों नहीं पैसा बचाएगी, यहाँ से निकल करके और पैसा यहाँ पर देगी टैक्स के तौर पे। तो इस केस में क्या हो जाता है कि इससे जहाँ से उस कंपनी को अर्निंग हो रही है उस देश को नुकसान नुकसान हो गया। तो ऐसे में क्या किया गया कि बोल एक सौ तीस कंट्रीज़ ने अपनी तरफ से अप्रूवल दे दिया कि हाँ वाकई में पंद्रह परसेंट एक इंटर, इंटरनेशनल कॉर्पोरेट टैक्स हमें फिक्स कर देना चाहिए, जिससे वो कंपनी फिर बाद में टैक्स चोरी करने की सोचेगी भी नहीं। जहाँ वो पैसा कमा रही है वहीं पे वो टैक्स दे दे, कहीं पर भी दे, पंद्रह परसेंट टैक्स दे, ठीक है। इससे क्या होगा, जो टैक्स हेवंस है जैसे छोटे छोटे कंट्रीज़, पनामा हो गया, साइप्रस हो गया, या फिर ये देख सकते हो आप इधर नेदरलैंड्स है, आयरलैंड है, ये छोटे छोटे कंट्रीज़ हैं जिनके पास में खुद की तो इतनी बड़ी कोई बहुत बड़ी इकोनॉमी है नहीं, पर वहाँ पर वो उन्होंने प्रोविज़न क्या कर रखे हैं कि हाँ जी हमारे यहाँ पर कंपनी खोलो, हम आपको सारी फैसिलिटी दे देंगे, बस आप तो हमें दो परसेंट टैक्स दे देना। तो उनका इतना लोड नहीं रहता। तो इसका फ़ायदा देखो उन टैक्स हेवंस को भी है और इन बड़ी कंपनी एम एन सीज़ को भी है। प्रॉब्लम किसको है? बड़े देशों को, इंडिया, यूएस जैसे कंट्रीज़ को, क्योंकि वहाँ से फिर टैक्स चोरी किया जाता है और कहाँ पे छोटा सा अमाउंट पे करके और मस्त रहती हैं ये कंपनियाँ, है कि नहीं। और इसमें सबसे ज़्यादा जो फ़ायदा होता है वो टेक्निकल जाइंट कंपनीज को होता है, ठीक है ना। आगे चलते हैं। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो देखो आरटीयू, ये राजस्थान स्पेसिफिक है जो मैंने बता दिया था, सबसे लास्ट में Discuss करेंगे। राजस्थान टेक्निकल यूनिवर्सिटी ने इंजीनियरिंग कॉलेजेस को रैंकिंग दी है और उसमें ये पता पड़ रहा है कि जो गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेजेस हैं राजस्थान की, वो टॉप स्पॉट बिल्कुल मिस कर चुकी हैं फिर से, ठीक है। इस इंडेक्स को बोला गया है क्वालिटी इंडेक्स वैल्यू, ठीक है, क्यू आई वी. ये दो हज़ार इक्कीस बाईस के लिए रिलीज़ किया गया है और रिलीज़ किसने किया? राजस्थान टेक्निकल यूनिवर्सिटी कोटा के द्वारा। फर्स्ट रैंक जो कॉलेज को मिला है that is S K I T है, जयपुर में, Swami Keshavananda institute of technology management and Gramothan, S K I T Jaipur, ठीक है। सेकंड रैंक की अगर बात करो तो वो पोजीशन पूर्णिमा ग्रुप की कॉलेजेस ने ग्रैब किया है, थर्ड भी इन्होंने किया है, और फोर्थ पोजीशन पे J E C R C Jaipur engineering college and research centre Jaipur, J E C R C ने ग्रैब किया है। मतलब third, first position S K I T, second Purnima, third J E C R C और फोर्थ रैंक आर्या कॉलेज को मिली है, ठीक है। बाकी देखो आगे से आगे और भी बहुत सारी हैं। हाँ मैं फिर से करेक्शन कर देता हूँ एक बार। First rank S K I T, second और third Purnima, fourth rank J E C R C और फिफ्थ रैंक मिली है आर्या को। ये है पूरा, ओके। तो ऐसे में उन्नीस ऐसी कॉलेजेज हैं जिनको कैटेगरी ए में डाला गया है, बारह ऐसी हैं जो कैटेगरी बी में, और थर्टी वन ऐसी इंजीनियरिंग कॉलेजेस जो कि कैटेगरी सी में। तो तीन कैटेगरीज में रैंकिंग दी जाती है इस रैंकिंग सिस्टम में, जिसको हम बोल रहे हैं क्वालिटी इंडेक्स वैल्यू, जो कि रिलीज़ किया गया है आरटीयू कोटा के द्वारा।
तो ये कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी, कुछ इंपॉर्टेंट पोर्शन था, वो हमने डिस्कस कर ही लिया है। और कल UPSC प्रीलिम्स का एग्जाम है, all the best for that exam. अच्छे से तैयारी हो चुकी होगी और अब आराम से दिमाग को शांत रखो, ठीक है। सुबह अभी रात को टाइम पे सो और सुबह टाइम से उठ के और आराम से अपने रेडी होकर के पहुंच जाओ एग्जाम सेंटर पे, ठीक है। Thank you very much for watching this video.